नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे देव उठनी एकादशी साल 2019 में कब मनाई जाएगी, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है तथा व्रत पारण का मुहूर्त क्या होगा, साथ ही इसकी संपूर्ण पूजा विधि एवं व्रत कथा क्या है। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें और अपना प्यार व साथ देने के लिए हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का बहुत महत्व है। हर माह दो एकादशी पड़ती हैं। इन सभी एकादशियों में देव उठनी एकादशी का विशेष महत्व है, क्योंकि इस दिन श्री हरि विष्णु जी अपनी शयन निंद्रा से जागते हैं और सृष्टि का कार्यभार पुनः संभालते हैं। आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष को पड़ने वाली देवशयनी एकादशी से चार महीने के लिए जगत के पालनकर्ता भगवान विष्णु शयन करने क्षीर सागर में जाते हैं और चतुर्मास समाप्त होने के पश्चात कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को भगवान विष्णु अपनी निंद्रा से उठते हैं, इसलिए इसे देव उठनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। देव के शयन करने पर इन चतुर्मास में कोई भी मंगल कार्य नहीं होते हैं। देव उठनी एकादशी के साथ ही मंगल कार्य की पुनः शुरुआत हो जाती है। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव उठनी या प्रबोधिनी एकादशी कहा जाता है। साल 2019 में देव उठनी एकादशी का पर्व 8 नवंबर 2019 दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा और एकादशी तिथि का प्रारंभ 7 नवंबर को सुबह नौ बज के चौवन मिनट से लेकर एकादशी तिथि का समापन 8 नवंबर को दोपहर बारह बज के चौबीस मिनट पर होगा और व्रत पारण का मुहूर्त 9 नवंबर को सुबह छह बजकर अड़तीस मिनट से लेकर आठ बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस व्रत पारण की कुल अवधि दो घंटा दस मिनट रहेगी। दोस्तों, देव उठनी एकादशी के दिन उपवास रखने का विशेष महत्व है। इस व्रत को करने से मोक्ष, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। देव उठनी एकादशी के दिन तुलसी जी का विवाह शालिग्राम से किया जाता है। इस दिन बहुत से लोग धूमधाम से तुलसी विवाह का आयोजन करते हैं। अगर किसी व्यक्ति के कन्या नहीं है तो वह तुलसी विवाह करके कन्यादान का सुख प्राप्त कर सकता है। दोस्तों, प्रबोधिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी का पूजन कर उन्हें जगाने का आह्वान किया जाता है।
इस दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। भगवान विष्णु का व्रत का संकल्प लें। घर के आंगन में भगवान विष्णु के चरणों की आकृति बनाएं, लेकिन धूप में चरणों को ढक दें। इस दिन निराहार व्रत किया जाता है और दूसरे दिन द्वादशी तिथि को पूजा करने के बाद व्रत का पारण किया जाता है। आंगन में देवोत्थान का चित्र बनाकर फल, मिठाई, बेर, गन्ना, सिंघाड़े रखकर डलिया से ढक देते हैं। इस दिन रात्रि में घरों के बाहर व पूजा स्थल पर दिए जलाए जाते हैं। रात में परिवार के सभी सदस्यों समेत भगवान विष्णु जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। भगवत गीता व भजन कीर्तन करके रात्रि जागरण करना चाहिए। इसके बाद भगवान विष्णु को शंख घंटा आदि बजाकर उठाना चाहिए। अंत में कथा का श्रवण कर प्रसाद का वितरण करना चाहिए। दोस्तों, देव उठनी एकादशी की कथा इस प्रकार है। एक समय की बात है, एक राजा के राज्य में सभी लोग एकादशी का व्रत रखा करते थे। यहाँ तक कि राज्य के पशु भी इस दिन अन्न ग्रहण नहीं करते थे। तभी उस राज्य में एक दूसरे राज्य का व्यक्ति आया। उसने कहा कि हे राजन, मुझे काम की आवश्यकता है। यदि मुझे आप नौकरी पर रख लें तो आपका बहुत आभार होगा। राजा ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें नौकरी जरूर दूंगा, लेकिन एक मेरी शर्त होगी। शर्त यह है कि राज्य में एकादशी का व्रत करने की अनिवार्यता है, जिसका तुम्हें भी पालन करना होगा। इस दिन तुम अन्न ग्रहण नहीं कर सकते। व्यक्ति ने कहा कि मुझे आपकी शर्त मंजूर है। कुछ दिनों बाद एकादशी आई और राज्य के सभी लोगों के साथ उस व्यक्ति ने भी एकादशी का व्रत किया। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरता गया उस व्यक्ति की भूख तेज होती चली गई। वह राजा के पास पहुंचा और राजा से कहने लगा कि हे राजन, सिर्फ फल से मेरा पेट नहीं भर रहा है और मैं अन्न खाना चाहता हूँ, अन्यथा मैं मर जाऊंगा। यह सुनकर राजा ने उसे अन्न दे दिया। वह नित्य की तरह नदी पर पहुंचा और स्नान कर भोजन पकाने लगा। जब भोजन बन गया तो वह भगवान को बुलाने लगा, आओ भगवान, भोजन तैयार है। पंद्रह दिन बाद अगली एकादशी को वह राजा से कहने लगा कि हे महाराज, मुझे दुगना सामान दीजिए, उस दिन तो मैं भूखा ही रह गया। राजा ने कारण पूछा तो उसने बताया कि हमारे साथ भगवान भी खाते हैं, इसलिए हम दोनों के लिए ये सामान पूरा नहीं होता है। यह सुनकर राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। वह बोले, मैं मान नहीं सकता कि भगवान तुम्हारे साथ खाते हैं।
मैं तो इतना व्रत रखता हूँ, इतनी पूजा करता हूँ, पर भगवान ने कभी भी मुझे दर्शन नहीं दिए, तुम्हें कैसे दे सकते हैं? यह कैसा संभव है? राजा की बात सुनकर वह बोला, महाराज, यदि विश्वास न हो तो साथ चलकर देख लें। राजा एक पेड़ के पीछे छिपकर बैठ गया। उस व्यक्ति ने भोजन बनाया तथा भगवान को शाम तक पुकारता रहा, परंतु भगवान नहीं आए। अंत में उसने कहा, हे भगवान, यदि आप नहीं आए तो मैं नदी में कूद कर प्राण त्याग दूंगा। लेकिन भगवान नहीं आए। तब वह प्राण त्यागने के उद्देश्य से नदी की तरफ बढ़ा। प्राण त्यागने का उसका दृढ़ इरादा जानकर शीघ्र ही भगवान प्रकट होकर उसे रोक लिया और साथ बैठकर भोजन करने लगे। खा पीकर वे उसे अपने विमान में बिठाकर अपने धाम ले गए। यह देख राजा ने सोचा कि व्रत उपवास से तब तक कोई फायदा नहीं होता है जब तक मन शुद्ध ना हो, इसलिए व्रत के साथ यह भी जरूरी है कि आप अपना मन शुद्ध रखें। वह भी मन से व्रत उपवास करने लगे और अंत में स्वर्ग को प्राप्त हुए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।